Good morning children, how are you all? आज हम छोटा ऊ और बड़ा ऊ की मात्रा पढ़ेंगे। लास्ट हिंदी की क्लास में हमने पढ़ा था छोटी ई और बड़ी की मात्रा। आई होप आप सबको ई की मात्रा समझ में आ गई हो।
So let's start today's our topic छोटा उ और बड़ा उ की मात्रा। लिखते समय छोटा उ की मात्रा मात्रा को लेफ्ट साइड घुमाते हैं और बड़ा उ की मात्रा को राइट साइड घुमाते हैं। छोटे उ की मात्रा का उच्चारण धीमे स्वर में और थोड़े टाइम में किया जाता है और बड़े उ की मात्रा का उच्चारण तेज स्वर में और लंबे समय तक किया जाता है। बच्चों, ये जो चिन्ह है ये छोटे उ की मात्रा का चिन्ह है और ये बड़े उ की मात्रा का चिन्ह है। अब मैं आपको कुछ एग्जाम्पल बताऊंगी, समझाऊंगी कि उ की मात्रा, छोटी की मात्रा, बड़े उ की मात्रा कहाँ कैसे लिखते हैं। ओके, यहाँ देखिए नंबर वन, प ल। अगर ये मात्रा को हम हाइड कर देंगे तो इसे क्या पढ़ा जाएगा? प ल पल। पर इस प के नीचे कौन सी मात्रा लगी है? छोटे उ की मात्रा लगी है, तो इसे क्या पढ़ेंगे हम? प के नीचे छोटे की मात्रा लगी है, इसे पढ़ेंगे हम पु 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 ल पुल पुल। क ल, क के नीचे कौन सी मात्रा लगी है? छोटे उ की, तो इसे हम क्या पढ़ेंगे? कु कु कुल कुल। ये देखिए ख श ख श, ख के नीचे कौन सी मात्रा लगी है? छोटे उ की, तो इसे हम क्या पढ़ेंगे? खु खु श खुश खुश।
प, श प, श। श के नीचे कौन सी मात्रा लगी है? छोटे उ की। पशु पशु। ग, ल पे आ की मात्रा ब। ग के नीचे कौन सी मात्रा लगी है? छोटे उ की। इसे क्या पढ़ेंगे हम? गुलाब गुलाब। ग, ड़ी, या। ग के नीचे कौन सी मात्रा लगी है? छोटे उ की। इसे क्या पढ़ेंगे हम? गुड़िया गुड़िया। सा, ब, न। ब के नीचे कौन सी मात्रा लगी? छोटा ओ किसे क्या पढ़ेंगे हम? साबुन साबुन, बुन। क, छ, आ। छ के नीचे छोटा ओ की मात्रा लगी है, इसे क्या पढ़ेंगे हम? कछुआ कछुआ। ध, न, श। धनुष धनुष। द, का, न। द के नीचे छोटा की मात्रा लगी, इसे हम क्या पढ़ेंगे? दुकान दुकान। अब देखिए, इस साइड बड़ा ओ की मात्रा है। एक बार हम फिर से छोटा ओ की मात्रा को पढ़ेंगे। पुल, कुल, खुश, पशु, गुलाब, गुड़िया, साबुन, कछुआ, धनुष, दुकान। बच्चों, ये देखिए, इस साइड में छोटे ओ की मात्रा के सारे शब्द लिखे हुए हैं। छोटा ओ की मात्रा हमेशा ऐसे लिखी जाती है। अब ये देखिए, बड़े ओ की मात्रा के कुछ एग्जाम्पल। तो बड़े ओ की मात्रा हम कैसे पढ़ेंगे? फ, ल। अगर हम ऐसे पढ़ेंगे तो क्या पढ़ा जाएगा? फल। तो फ के नीचे कौन सी मात्रा लगी है? बड़ा ओ की। फूल फूल। द, ध। द के नीचे कौन सी मात्रा लगी है? बड़ा ओ की। इसे क्या पढ़ेंगे हम? दूध दूध। भ, ल। भ के नीचे छोटा, सॉरी, बड़ा ओ की मात्रा लगी, इसे हम पढ़ेंगे भूल भूल।
च, हा हा पे एक मात्रा। च पे बड़ा की मात्रा लगी, इसे क्या पढ़ेंगे हम? चूहा चूहा। क, ब, तर। अब इसे हम क्या पढ़ेंगे? कबूतर कबूतर। स, र, ज। सूरज सूरज। त, रा, ज। अब इसे क्या पढ़ेंगे हम? तराजू तराजू। इस कल। क पे बड़ाओ की मात्रा, अब हम इसे पढ़ेंगे स्कूल स्कूल। ना खन नाखन। अब क्या पढ़ेंगे हम इसे? नाखून नाखून। जा द गर। जादूगर जादूगर। अब हम एक बार फिर से इसे पढ़ेंगे। फूल, दूध, भूल, चूहा, कबूतर, सूरज, तराजू, स्कूल, नाखून, जादूगर। बच्चों, मैंने जितनी भी छोटा उ की मात्रा है उसके नीचे हाईलाइट कर दिया है, जिससे आपको समझने में आसानी हो। और जितनी भी इधर इस साइड बड़े की मात्रा है उसके नीचे भी मैंने हाईलाइट कर दिया है। Now children, अब हम ये सेंटेंस पढ़ेंगे। इसमें छोटा उ बड़ा उ की मात्रा वाले वाक्य लिखे गए हैं। तो आइए अब हम पढ़ते हैं। सुबह सुबह हुई, सुबह हुई, सूरज निकल आया। सूरजमुखी का फूल खिल गया। भालू ने कूदकर तरबूज छीना। अब बच्चों एक बार मैं पढ़ूंगी और मेरे बाद आप लोग पढ़िएगा। सुबह हुई, सूरज निकल आया। सूरजमुखी का फूल खिल गया। भालू ने कूदकर तरबूज छीना। गुड। बच्चों, अब आप लोग छोटा उ और बड़ा उ की मात्रा पढ़ लिए हैं, समझ भी गए हैं। बच्चों, अब आप होमवर्क कॉपी पे नोट करेंगे। प्रश्न नंबर एक, ऊ की मात्रा वाले सात शब्द लिखिए। आपको प्रश्न नंबर वन में छोटा ऊ की मात्रा के सेवन शब्द राइट करने हैं, जैसे पुल, कुल, पशु, गुलाब, गुड़िया। अभी मैंने आपको जो पढ़ाया है उसमें से कोई भी शब्द या आप अपने मन से भी कुछ शब्द छोटा ऊ के जो आपको आते हो वो लिख सकते हैं। प्रश्न नंबर दो, ऊ की मात्रा वाले सात शब्द लिखिए। इसमें आपको बड़े बड़े ऊ की मात्रा वाले सात शब्द लिखने हैं। प्रश्न नंबर तीन, दिए गए शब्दों में ऊ की मात्रा लगाइए। यहाँ पे वन टू थ्री शब्द मैंने लिखे हैं, आपको इसमें ऊ की मात्रा लगानी है। क ल कल, सा बन, ध न श। आपको इस सेंटेंस में छोटा ओ की मात्रा लिखनी है। ओके, यहाँ पे कल, तो यहाँ पे छोटा ओ की मात्रा कहाँ लगेगी? क पे, कु कु, कुल, साबुन, धनुष। बच्चों, आज हमने छोटा ऊ और बड़ा ऊ की मात्रा को पढ़ा है। अब हम नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ फिर मिलेंगे। Have a good day children, bye bye.